Hello guys, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं intraday trading के बारे में। एंड ये intraday trading मैं आपको बताने वाला हूं angel one trading platform पे, जो कि इंडिया का one of the best and oldest broker है। एंड I hope आप सभी के पास angel one का ट्रेडिंग और डीमैट अकाउंट होगा। अगर आपके पास नहीं है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से जाके आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो। फ्री में आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। एंड अगर आप मेरे लिंक का यूज करके अपना ट्रेडिंग और डीमैट अकाउंट ओपन करते हो तो आपको जीरो ब्रोकरेज लगेगा आपके डिलीवरी ऑर्डर्स पे। इसके अलावा अगर आप इंट्राडे या फिर फ्यूचर एंड ऑप्शन करते हो तो पर ऑर्डर फ्लैट 20 रुपीज़ का ही चार्ज आपको लगेगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके अकाउंट ओपन कर सकते हो। इस वीडियो में मैं आपको intraday trading से रिलेटेड सारी चीज़ें बताने वाला हूं कि intraday trading क्या होती है, intraday trading कैसे करते हैं, चाहे मार्केट ऊपर जा रहा हो चाहे नीचे जा रहा हो, दोनों ही कंडीशंस में पैसे कैसे बनते हैं। एंड अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, intraday trading के बारे में कुछ नहीं पता, तो वीडियो को लास्ट तक देखो बिना स्किप किए हुए, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे एंड आप intraday trading बहुत आसान तरीके से सीख जाओगे। तो चलो गाइस, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं सीधा मोबाइल पर और देखते हैं कैसे हमें intraday trading करनी है।
ओके गाइस, तो सबसे पहले हम अपना angel one application open कर लेते हैं। ये है गाइस angel one application का होम पेज, जहाँ पे आपको काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। टॉप पे आपको आज की मार्केट कंडीशन क्या है वो देखने को मिल जाती है। निफ्टी आप देख सकते हो 0.19% से डाउन है, सेंसेक्स 0.24% से डाउन है। सो intraday trading, जैसा कि नाम से ही पता चलता है कि ये एक ऐसी ट्रेडिंग होती है जो आपको with in a day perform करनी होती है। Indian stock market Monday to Friday चलता है, 9:30 से लेकर 3:30 या 3:20 तक चलता है। इसी टाइम पीरियड के अंदर आपको अपना प्रॉफिट एंड लॉस बुक करना होता है। अब ऐसा क्यों करना पड़ता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो स्टेप बाय स्टेप हम सारी चीज़ों के बारे में जानेंगे, बट सबसे पहले आपको अपने वॉलेट में पैसे ऐड करने हैं angel one के। मैं आपको बता दूं, डायरेक्टली आप अपने बैंक अकाउंट से किसी शेयर को बाय नहीं कर सकते हो। पहले आपको अपने बैंक अकाउंट से पैसे आपके वॉलेट में लाने होते हैं, उसके बाद आप उन पैसों का यूज़ करते हो। तो angel one के वॉलेट में पैसे ऐड करना बहुत आसान है। आपको अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको आपका वॉलेट दिख जाएगा। ऐड फंड्स पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे अमाउंट आपको डाल देना है। तो मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए 10,000 रुपीज़ ऐड करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप UPI के थ्रू, नेट बैंकिंग के थ्रू पैसे डिपॉजिट कर सकते हो। UPI बहुत आसान रहता है, तो मैं हमेशा UPI prefer करता हूँ। अब मैं यहाँ पे गूगल पे के थ्रू ऐड करना चाहता हूँ तो गूगल पे मैं क्लिक कर दूंगा। सो यहाँ पे गाइज मैंने 10,000 रुपीज़ ऐड कर लिए हैं। अब हम इन 10,000 रुपीज़ का यूज़ angel one app पर किसी भी तरीके की ट्रेडिंग करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। intraday trading करने के लिए सबसे पहला जो स्टेप हमारा होता है वो होता है स्टॉक सिलेक्शन। कौन सा स्टॉक हमें चूज़ करना है जिसमें कि हम intraday trading करेंगे। तो यहाँ पे आपको वॉच लिस्ट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आपको सभी शेयर्स मिल जाएंगे जिनमें भी आप ट्रेड करना चाहते हो। आप अपने एनालिसिस के हिसाब से, न्यूज़ के हिसाब से या आपकी चॉइस के हिसाब से जिस भी स्टॉक को चूज़ करना चाहते हो उसको आप चूज़ कर सकते हो।
एग्जाम्पल के लिए मैं आपको टाटा मोटर्स में intraday trading करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने टाटा मोटर्स पे क्लिक किया। अब टाटा मोटर्स के शेयर की आज की जो भी स्टैट्स हैं वो हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। आप देख सकते हो ओपन प्राइस दिया हुआ है 533, मतलब इतने पे मार्केट खुला था। हाईएस्ट प्राइस गया था 535, लोएस्ट प्राइस गया था 528 और अभी करेंटली ये 532 पे ट्रेड हो रहा है। इसके अलावा यहाँ पे बाइंग एंड सेलिंग ऑर्डर्स आपको नीचे देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पे आप चार्ट्स पे क्लिक करके इसका चार्ट भी देख सकते हो एंड angel one पे काफ़ी अच्छा चार्ट सपोर्ट आपको मिलता है। अब आप अपने एनालिसिस के हिसाब से यहाँ पे बाइंग सेलिंग कर सकते हो। अब मैं आपको बताता हूँ, आप यहाँ पे दो तरीके से प्रॉफिट बना सकते हो intraday trading में। अगर मार्केट ऊपर जा रहा है तब भी आप पैसे बना सकते हो, अगर मार्केट नीचे जा रहा है तब भी आप पैसे बना सकते हो। तो बेसिकली जब भी हमें लगता है कि अब इस शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है तो हम लो प्राइस पे शेयर्स को बाय कर लेते हैं और हाई प्राइस पे सेल करके अपना प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। और ठीक इसके उल्टा जब हमें लगता है कोई शेयर यहाँ से गिरने वाला है तो हम वहाँ पे शॉर्ट सेलिंग करते हैं। शॉर्ट सेलिंग में बेसिकली हम पहले हाई प्राइस पे सेल कर देते हैं, उसके बाद जब उसका प्राइस गिर जाता है तो हम उसे बाय करके अपना प्रॉफिट बुक करते हैं। अब ये कैसे होता है ये भी मैं आपको समझाऊंगा। उससे पहले हम जान लेते हैं कि हमें लो प्राइस पे बाय करके हाई प्राइस पे सेल करके कैसे प्रॉफिट बुक करना है। अब यहाँ पर बाइंग सेलिंग करने के लिए आपको टॉप राइट कॉर्नर पे ही B and S का बटन मिल जाता है, B for buying, S for selling. तो हम यहाँ पर बाई करने वाले हैं तो हम बाई पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको इंट्राडे एंड डिलीवरी दो ऑप्शंस मिलते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ लोग intraday trading करना क्यों प्रेफर करते हैं। तो बेसिकली अगर हम कोई शेयर डिलीवरी में खरीदते हैं तो डिलीवरी में हमारे पास जितने पैसे हैं सिर्फ हम उतने के ही शेयर्स बाय कर सकते हैं। मान लो अभी टाटा मोटर्स का प्राइस है 533 रुपये और हमारे पास अवेलेबल कैश है 10,000 रुपये, तो हम यहाँ पर मैक्सिमम 18 शेयर्स ही बाय कर पाएंगे क्योंकि 18 शेयर्स के लिए हमें 9,585 रुपीज़ चाहिए। बट लोग इंट्राडे इसलिए प्रेफर करते हैं क्योंकि आप देख सकते हो इंट्राडे के आगे लिखा हुआ है बाई 5x, मतलब हम अब यहाँ पर 5 गुना ज़्यादा शेयर्स बाई कर सकते हैं। जैसे अभी तक हम 18 शेयर्स यहाँ पे बाई कर रहे थे, अब हम यहाँ पर 90 शेयर्स बाई कर सकते हैं और हमें 9,585 रुपीज़ देने होंगे। ऐसा इसलिए हो रहा है because हमें यहाँ पर मिलता है लेवरेज। लेवरेज मतलब एक्स्ट्रा बाइंग पावर। मान लीजिए जैसे 10,000 रुपये हमारे पास हैं तो हम 50,000 रुपये तक के शेयर्स बाय कर सकते हैं। अब इस 50,000 की पोजीशन में जो 40,000 रुपये होंगे वो angel one के होंगे, 10,000 रुपये मेरे होंगे। अब मान लीजिए 50,000 के मैंने शेयर्स बाय कर लिए तो जो भी प्रॉफिट एंड लॉस होगा वो मेरा होगा और इसीलिए हमें सेम डे में ही ये शेयर्स सेल करने होते हैं या फिर अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ करनी होती है, because जो angel one का पैसा है 40,000 वो उसे वापस चाहिए होता है। और अगर मार्केट क्लोज होने से पहले आप अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ नहीं करते हो तो angel one ऑटोमेटिक आपकी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर देगा, मतलब पोजीशन क्लोज कर देगा, फिर चाहे आपका लॉस हो रहा हो या फिर प्रॉफिट हो रहा हो। यही intraday trading का एडवांटेज है और यही इसका डिसएडवांटेज है। एडवांटेज ये है कि आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा बाइंग पावर मिलती है और डिसएडवांटेज यही है कि आप सेम डे तक ही होल्ड कर सकते हो। अब इस चीज़ को आप सिंपल वर्ड्स में ऐसे समझ सकते हो, जैसे डिलीवरी में मैं एक शेयर ले रहा हूँ तो मुझे यहाँ पे 532 रुपये मार्जिन रिक्वायर्ड है और अगर सेम चीज़ मैं यहाँ पे इंट्राडे में ले रहा हूँ तो मुझे सिर्फ 106 रुपये देने पड़ेंगे। तो ये फ़र्क है इंट्राडे और डिलीवरी में।
अब डिलीवरी में सारा पैसा आपका रहता है, इसलिए आप जब तक चाहो तब तक होल्ड कर सकते हो। Intraday trading में 80% पैसा angel one का होता है, इसलिए आप पोजीशन को नेक्स्ट डे कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते हो। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्वांटिटी डाल देनी है। हमें यहाँ पे 5x का लेवरेज मिल रहा है तो हम मैक्सिमम क्वांटिटी डालेंगे, तो मैं यहाँ पे 90 डाल देता हूँ। 90 शेयर्स के लिए मुझे 9585 रुपीज़ पे करने होंगे। अब यहाँ पे आपको ऑर्डर टाइप कई सारे मिलते हैं। अगर आप इंस्टेंट ऑर्डर प्लेस करना चाहते हो तो आप मार्केट रेट पे ही प्लेस कर सकते हो। मार्केट रेट पे आपका ऑर्डर तुरंत एग्जीक्यूट हो जाएगा। पर अगर आपका कोई टारगेट प्राइस है उस पर आप लिमिट ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। जैसे कि अभी मार्केट प्राइस है 533 रुपये, आप चाहते हो जब इसका प्राइस 530 जाए तब मैं पोजीशन लूँ, तो आप यहाँ पे 530 करके ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। जब टाटा मोटर्स का प्राइस 530 होगा तब आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। यहाँ पे मैं आपको इंस्टेंट दिखाने वाला हूँ, तो मैं मार्केट रेट पे ही ऑर्डर प्लेस करूँगा। प्लेस बाय ऑर्डर पे हम क्लिक करेंगे, कंफर्म पे क्लिक कर देंगे तो हमारा ऑर्डर जो है वो इंस्टेंटली एग्जीक्यूट हो जाएगा। और पोजीशंस वाले सेक्शन में आके हम देख सकते हैं कि हमने जो शेयर्स खरीदे हैं उनकी क्या कंडीशन है। अब अगर यहाँ से मार्केट का प्राइस ऊपर जाएगा तो हमारा फ़ायदा होगा। अब आप यहाँ पे टारगेट प्राइस या फिर स्टॉप लॉस भी लगा सकते हो। इसके लिए आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे एग्जिट का ऑप्शन मिलता है, एग्जिट पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप अपना टारगेट प्राइस सेट कर सकते हो। मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि जब टाटा मोटर्स का प्राइस 540 रुपये जाए तो ऑटोमेटिक मेरे शेयर सेल हो जाए, मेरा प्रॉफिट बुक हो जाए। तो आप इस लिमिट ऑर्डर में 540 यहाँ पे एंटर करके ऑर्डर प्लेस कर दो। जब भी टाटा मोटर्स का प्राइस 540 जाएगा आपके शेयर्स ऑटोमेटिक सेल हो जाएंगे, आपका प्रॉफिट बुक हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आके आप ट्रिगर प्राइस और लिमिट प्राइस एंटर करके अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हो। स्टॉप लॉस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे क्या होगा, एक लिमिटेड लॉस आपको होगा जो भी आप सेट करोगे। जैसे अभी 532 है, मान लीजिए आपने लिमिट प्राइस पे 525 डाल दिया और ऑर्डर प्लेस कर दिया, तो 525 अगर हो जाता है टाटा मोटर्स का प्राइस तो आपकी पोजीशन स्क्वायर ऑफ हो जाएगी और आपका लॉस बुक हो जाएगा। तो इस तरीके से आप स्टॉप लॉस भी लगा सकते हो। तो इस तरीके से अगर आपको लगता है मार्केट ऊपर जाएगा तो आप लो प्राइस पे बाय करके हाई प्राइस पे सेल करके अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हो। अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको लगता है कि मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा तो आप हाई प्राइस पे सेल करके लो प्राइस पे कैसे बाय कर सकते हो। तो इसके लिए मुझे इस पोजीशन को अभी एग्जिट करना पड़ेगा because इतने ही फंड्स मैंने ऐड करे हैं। तो यहाँ पे हम मार्केट रेट पे एग्जिट कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है लॉस वॉस का। तो अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, इसलिए मैंने पोजीशन क्लोज कर दी है। वापस से हम आ जाएंगे टाटा मोटर्स पे। अब शॉर्ट सेलिंग की बात आती है तो लोग इस बात पे कंफ्यूज होते हैं कि हमारे पास शेयर्स हैं नहीं तो हम पहले सेल कैसे कर सकते हैं। आपके बिहाफ पे समझ लीजिए कि angel one शेयर सेल कर रहा है हाई प्राइस पे और लो प्राइस में आपको बाय करके उसे वो शेयर्स वापस करने हैं। अब जो भी प्राइस में गैप आएगा ना वो आपका प्रॉफिट हो जाएगा। मान लीजिए हम 532 पे टाटा मोटर्स के 30 शेयर सेल कर देते हैं। अब हमें वो 30 शेयर्स वापस करने हैं angel one को, तो जैसे इसका प्राइस गिरेगा हम 525 पे बाय करके वापस कर देंगे।
और जो जो 5-7 रुपये का गैप आ रहा है ना, वही हमारा प्रॉफिट हो जाएगा। तो ये है शॉर्ट सेलिंग का बेसिक सा कॉन्सेप्ट। तो यहाँ पे हम शॉर्ट सेलिंग के लिए सेल वाले बटन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर उसी तरीके से आप लिमिट ऑर्डर या मार्केट ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। यहाँ पे मैं इंस्टेंट आपको सेल करके दिखाने वाला हूँ, तो मैं मार्केट ऑर्डर प्लेस करूँगा। क्वान्टिटी मैं फिर से डाल देता हूँ 90 शेयर्स की। क्वान्टिटी एंटर करने के बाद हम प्लेस सेल ऑर्डर पर क्लिक करेंगे, कन्फर्म पे क्लिक करेंगे, हमारा ऑर्डर इंस्टेंटली एग्जीक्यूट हो जाएगा। ये ऑर्डर हमारा पोजीशंस में दिखा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो टोटल लॉस है वो 99 रुपीज़ का भी दिखा रहा है। मैं आपको बता दूँ ये सिर्फ इस ट्रेड का लॉस नहीं है, पिछली वाली ट्रेड का भी है, टोटल लॉस ये दिखाता है। यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हो ये हमारी दोनों ट्रेड्स को कैलकुलेट कर रहा है। अब जैसा कि हमने यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग करी है तो टाटा मोटर्स का प्राइस जब गिरेगा तब हमारा फायदा होगा। तो टाटा मोटर्स पे हम क्लिक करके इसकी और डिटेल्स यहाँ से देख सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो नेट क्वांटिटी -90 शेयर्स की दिखा रहा है, because हमने पहले सेल करा है। अब जब हम 90 शेयर्स को दोबारा बाय करेंगे तब हमारी ये क्वांटिटी ज़ीरो होगी। इसके अलावा एवरेज ट्रेडिंग प्राइस हमारा 532 रुपये है। अभी इसका प्राइस 532.10 हो चुका है, इसलिए हमारा यहाँ पे 11 रुपीज़ का इस ट्रेड में लॉस हुआ है और टोटल लॉस ऊपर आपको दिखा रहा है। अब जैसे जैसे इसका प्राइस गिरेगा हमारा फ़ायदा होगा, जैसे जैसे प्राइस ऊपर जाएगा हमारा लॉस होगा। अब यहाँ पर मैंने ज़्यादा एनालाइज करके कोई ट्रेड नहीं ली है, मैं आपको सिर्फ प्रोसेस बता रहा हूँ, तो आप ये जज मत करना कि मेरा यहाँ पे लॉस हो रहा है। अगर आप सोच समझ कर ट्रेड लेते हो प्रॉपर एनालिसिस के साथ तो डेफिनेटली आपका यहाँ पे प्रॉफिट ही होगा। अब इसमें भी आप यहाँ पे स्टॉप लॉस वगैरह लगा सकते हो। एग्जिट करने के लिए एग्जिट वाले बटन पे क्लिक करना है, लिमिट ऑर्डर या मार्केट ऑर्डर यहाँ पे भी आप प्लेस कर सकते हो। मैं यहाँ पे इंस्टेंटली एग्जिट करने वाला हूँ, तो मैं सीधा मार्केट पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे एग्जिट का ऑप्शन आ रहा है, एग्जिट पे हम क्लिक करेंगे और ये हमारा ऑर्डर एग्जिट हो चुका है। ये था गाइस सिंपल सा प्रोसेस angel one एप्लीकेशन में intraday trading करने का। आपने देखा कैसे हम लो प्राइस पे बाय करके हाई प्राइस पे सेल कर सकते हैं और हाई प्राइस पे सेल करके लो प्राइस पे बाय करके भी प्रॉफिट बुक कर सकते हैं।
तो देखा गाइस कितना आसान है angel one प्लेटफॉर्म पे intraday trading करना। बहुत ही सिंपल सा इंटरफेस आपको प्रोवाइड करता है angel one. I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन, डाउट या सजेशन है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। इसके अलावा angel one का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आप नहीं यूज़ करते हो तो डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर लेना, बिल्कुल फ्री में ओपन हो जाएगा। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, intraday trading काफ़ी ज़्यादा रिस्की होती है, तो स्टार्टिंग में आप थोड़े अमाउंट से ही शुरू करना। मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप 500 या 1000 रुपये डाल के स्टार्ट करो, सीखो, समझो। उसके बाद जब आपकी 10 में से 7 या 6 ट्रेड प्रॉफिटेबल जाने लगे तब आप थोड़े पैसे बढ़ा सकते हो, और तब भी आप यहाँ पर सिर्फ वही पैसा डालना जो आपके पास एक्स्ट्रा हो। इंपॉर्टेंट पैसा यहाँ पर ना डालना, because trading is a risky game. यहाँ पे आपका पैसा जा भी सकता है और आप ट्रबल में फंस सकते हो, तो ऐसा कुछ भी नहीं करना है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना यार, ऐसी वीडियोस आपको मिलते रहेंगी। मिलते हैं गाइस फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.